Hello everyone, welcome to my channel. और आज हम इस साइड स्लिट वाली कुर्ती की ना कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसको सिलना बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो देखिए ये मेरा ना पाँच मीटर का पूरा सूट है। तो सबसे पहले हम सूट में से निकालेंगे कुर्ती को, हम ना दो भागों में डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हमें ना इसका बॉटम वाला जो भाग होता है ना, वो जिसमें प्लीट्स डलते हैं, वो वाला भाग हमें इसका काटना है। तो उसके लिए आपको ना डिवाइड करना पड़ेगा। तो देखिए कुर्ती की पूरी लंबाई जो टोटल है हमारी वो 44 इंच है। तो इसका जो बॉटम वाला है वो हमने रख लिया 28 इंच और जो टॉप पार्ट है वो हमें लेना है 16 इंच। तो ये 28 वाला जो पार्ट है बॉटम का, ये हमने पहले काट लिया, इसमें डलेगी प्लेट्स। तो कुर्ती का अब हम टॉप पार्ट काटेंगे तो 16 इंच हमें काटना है। तो देखिए इसको मैंने 16 इंच पे जो है काट दिया है। अब इसमें हम ड्राफ्ट करेंगे। तो ड्राफ्ट के लिए सबसे पहले हमें जो है ना इस तरह से इसको डबल फोल्ड कर लेना है और पहले हमें लेना है तीरा। तो तीरा जितना आपका है उसका ना आप हाफ कर लीजिए। जैसे 14 इंच है तो उसका हाफ हुआ 7 इंच, तो 7 इंच मैंने ले लिया है। अब नीचे को लेना है आर्म होल, तो 7 इंच में 1 प्लस करके हमें जो है 8 इंच में मार्क करना है और आगे को ना फिर हमें ये लेनी है छाती। तो छाती जितनी आपकी है उसका भी फोर्थ पार्ट होता है और उसमें फिर आप मार्जिन रख लीजिए, डेढ़ इंच या दो इंच हमें मार्जिन रखना है। और अब हमें यहाँ पे लेनी है कमर। तो कमर भी जितनी आपकी है उसका आप फोर्थ पार्ट ले लीजिए, चौथा हिस्सा ही हम लेते हैं। उसमें फिर दोबारा हमें डेढ़ इंच या दो इंच मार्जिन रखना है। मार्जिन से मार्जिन को मिला लीजिए और तैयार नाप को तैयार माप से मिला लीजिए। यहाँ पे आप आर्म होल की शेप दे लीजिए और ऊपर तीरे से भी हमें थोड़ा सा तिरछा कट लेके गले की साइड लेके जाना है। तो कुर्ती का टॉप पार्ट भी हमारा कट चुका है और ये देखिए ये है टॉप पार्ट और नीचे का ही ये बॉटम। बॉटम में हमें इस तरह से प्लीट्स डालने हैं और ये हमारा काम इतना हो गया। अब हमें लेने हैं स्लीव्स। तो स्लीव्स लेने के लिए देखिए ये जो बाकी का कपड़ा है ना, सबसे पहले जो है मैंने प्लाजो का जो है ये काट लिया है। जितना हमारा प्लाजो है लंबाई तो उतनी मैंने ये काट के साइड में रख ली है। और ये जो बाकी का कपड़ा जो हमारा बच रहा है इससे हमें ना लेने हैं बाजू। तो बाजू भी सेम उसी तरह से मैंने इसको डबल फोल्ड करके फिर एक फोल्ड दिया है। और जितनी बाजू की लंबाई तो थोड़ी सी मैं बेल्स का जो है इसमें ले रही हूँ। बेल्स वाले बाजू जो है आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। तो देखिए उसको भी हमें ना फिर दो भाग में डिवाइड करना है, एक बेल्स वाला भाग और एक ऊपर वाला भाग। तो वो अपनी बाजू की नाप के हिसाब से आप लीजिए। तो देखिए इस तरह से मैंने ये लंबाई ली है और इसमें जो है आर्म होल की शेप दे के ये बाजू मैंने अब कट कर लिया।
और ये जो कपड़ा बच रहा है ये हमारा ना जब हम गले का डिज़ाइन बनाएंगे यहाँ से हो जाएगा। और और टॉप पर जहाँ से हमने काटा था ना वहाँ से भी हमारा जो है ना फैब्रिक बचा है, ये देखिए ये वाला। तो इसकी हम जो है बेल्स बनाएंगे, इसको भी ट्रायंगल शेप में इस तरह से रखेंगे। और देखिए फिर इस तरह से जितना हमारा जो बाजू की मूरी आगे हमने ली है ना उस पहले उतनी लेनी है, देखेंगे कहाँ तक ये बैठती है। मूरी के जितना ही हमें नीचे भी लेना है। देखिए बराबर करके मैं इस तरह से ऊप इंची टेप हमें ना देखिए ऊपर मैंने रखा है बिल्कुल कोने में, और फिर इस तरह से हमें घुमा के जितनी बेल्स लेनी है उतना लेके ना गोलाई में इस तरह से अब हम ये काट लेंगे। इस तरह से हमारा जो है ये बाजू भी आ जाएगा। फुल स्लीव्स तो इसमें बेल्स वाली नहीं बनेगी, लेकिन इतनी सी ना बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए अब मैंने बाजू भी इसका जो है काट लिया है कुर्ती का। और अब हम ये दोनों पार्ट को अलग करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे नेक डिज़ाइन बनाने हैं। तो पिछले वाले में तो गोल सिंपल डीप आप जितना रख सकते हो उतना आप रखिए, और उस हिसाब से जो है इसमें जो है हमने बैक गला जो है बना ले। और मेरी इसकी जो चौड़ाई है वो है तीन इंच और डीप मैं अपने हिसाब से रख रही हूँ, तो इस तरह से। और अब ये जो हमारा फ्रंट वाला जो नेक डिज़ाइन है वो इस तरह से आप अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। मैं ये रेडीमेड वाला ले रही हूँ, ये बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। इसको मैं आपको बताती हूँ कि सिलते कैसे हैं। देखिए इसको सिंपल है, इस तरह से आप कोई भी कपड़ा लीजिए, उसमें इसमें प्रेस करिए और फिर इसमें ना सिलाई लगाइए, एक्स्ट्रा कपड़ा काटिए और फिर उसको ना इसमें अटैच कर लीजिए। ये देखिए प्रेस मैंने इसमें कर लिया है और साइड साइड से मैंने इसका कपड़ा निकाल दिया है, बस थोड़ा सा फोल्ड करने के लिए ही छोड़ा है। तो इस तरह से पहले इसको हम स्टिच कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो में ना फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है ना जल्दी से मिल जाए। तो देखिए इसको मैंने इस तरह स्टिच कर लिया है और जो बैक गले के लिए जो स्ट्रिप्स होती है ना वो रिब वाली, वो भी मैंने ले ली है। तो सबसे पहले फ्रंट वाला नेक डिज़ाइन हम बना रहे हैं, तो इसको मैंने सेंटर पार्ट करके इसमें थोड़ा सा टक लगा लिया और जो हमने ये बनाया था ना रेडीमेड वाला, इसका भी सेंटर पार्ट करके ना इसको इसको इस तरह से हम खोलेंगे और फिर सेंटर से सेंटर मिला के पहले हम एक सीधी सिलाई इसमें लगा लेंगे इस तरह से। इसमें ये देखिए बिल्कुल सीधा सीधा मिला के ना इसमें एक सीधी सिलाई इसमें लगा लेंगे इस तरह से। इससे फिर ना ये हिलेगा नहीं और फिर इसके ये बिल्कुल जहाँ से आपकी बुकरम है वहाँ से साइड साइड में जो है सिलाई लगाते जाना है और बहुत आसानी से इस तरह से ना ये वाला जो नेक डिज़ाइन ना बन जाता है। देखिए मेरा ये बन गया है। थोड़ा थोड़ा छोड़ के अब इसको हम कट करेंगे और इसको ना फिर पलट लेंगे और हमारा नेक डिज़ाइन बन के तैयार है।
तो ये देखिए बिल्कुल सफाई से आता है इस तरह से। और फिर इसके हम ना सबसे पहले तीरे जोड़ेंगे। तीरा जोड़ने के बाद हम इसका ना बैक नेक डिज़ाइन जो है ना, स्टिप्स जो हमें लगानी है वो लगा लेंगे। और फिर इसमें जो है हम चुन्नट वाला इस देखिए चुन्नट यहाँ पे लगा लेंगे। बहुत सिंपल है, आगे को सिंपल है, बस चुन्नट बना के इस तरह से बनाएंगे। और फिटिंग देती बार हमें ना इसकी जो स्लिट होते हैं ना वो छोड़ने हैं। जितनी आपकी हिप है वहाँ तक आप स्टिच करिए और नीचे को ना स्लिट उसके स्लिट छोड़ दीजिए और उनको ना फिर आप सिल लीजिए। पूरी कुर्ती को हमें बंद नहीं करना है, फ्रॉक टाइप नहीं बनाना है, बस इसके स्लिट छोड़ देने हैं हिप के नीचे और फिर उनको स्टिच कर लीजिए। सिलने के बाद कुर्ती कुछ इस तरह से लगती है, बहुत प्यारी लगती है। प्लाजो की वीडियो इसकी मैं अगली नेक्स्ट वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। बस आज की वीडियो यही है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.